Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली हूँ एक और मेकअप Product के बारे में। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट करते हुए let's start with the video. जिस Product के बारे में मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो है malio का वाटरप्रूफ लिक्विड मस्कारा के बारे में। ये Product मैंने आपको अपनी बैकअप किट में भी दिखाया था। Like this mascara so much. ये वाटरप्रूफ क्लेम करता है बट ये वाटरप्रूफ नहीं है, वाटर रेजिस्टेंस है, वाटरप्रूफ नहीं है। अगर आप इसके ऊपर पानी डालोगे ना तो ये फैलता नहीं है, ख़राब नहीं होता है। बट अगर आप इसको स्मज करोगे या इसको आपने हटाया किसी कपड़े से लेकर थोड़ी सी फोर्स के साथ तो ये इजीली रिमूव हो जाता है। तो वाटर रेजिस्टेंस तो है इसमें बट वाटरप्रूफ नहीं है। बट ये क्लेम करता है कि ये वाटरप्रूफ लिक्विड मस्कारा है जो कि नहीं है। ओके, उसके अलावा इसमें लिखा है it is a with unique brush volume and waterproof liquid mascara और ये है shade number zero one in black. So इसके अकॉर्डिंग इसमें और भी शेड आते हैं बट मेरे पास जो शेड है वो है ज़ीरो वन ब्लैक। मैंने ब्लैक में ही मस्कारा लिया, मुझे ब्लैक मस्कारा ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बट अभी ट्रेंड के अकॉर्डिंग ब्लू, ग्रीन, येलो सब तरीके के आईलाइनर आए थे, अब मस्कारा भी आने लगे हैं। और आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं, packaging is really very good, very luxurious, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अगर आप इसकी रेट की बात करें तो मुझे ये मार्केट में वन हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज़ का मिल गया था और इसकी एम आर पी Product पे टू हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड मेंशन थी। और मैं आपको इसको ओपन करके दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का बाहर से सिल्वर पैकेजिंग है, अंदर से ब्लैक है इसकी पैकेजिंग। और आप देख सकते हैं इसमें आपको इस तरीके का एप्लीकेटर मिल जाता है। जैसा बॉन्ड मीडियम साइज़ के ही पसंद आते हैं, लिपस्टिक्स में भी मीडियम साइज़ के ही पसंद आते हैं because उसको अप्लाई करना इजी हो जाता है। आप यहाँ देख सकते हैं तो इसका जो बॉन्ड है वो भी बिल्कुल मीडियम साइज़ का है, बहुत ईजीली आपके आइज़ पे मस्कारा अप्लाई हो जाता है। अभी मैंने अपने आइज़ पे इसी मस्कारा को अप्लाई कर रखा है और formula is really very good. Volume के साथ साथ आपके जो आई लेसेस हैं उनको ये लेंथ भी प्रोवाइड करता है, इसलिए मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है because lengthening effect भी देगा और वॉल्यूमिनाइजिंग इफेक्ट भी देता है आपकी आइज़ को। आप अपने फेस पे कुछ भी मेकअप नहीं करते हैं, हल्का सा मस्कारा और हल्की सी लिप ग्लॉस भी लगा लेते हैं तो ये मस्कारा आपके फेस को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देता है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत अच्छा। सॉस दिखाऊं तो ये कुछ इस तरीके का है, आप यहाँ देख सकते हैं। मैंने Product बहुत कम ही निकाला है इसलिए ये इस तरीके का आ रहा है, वरना Product तो इसमें बहुत सारा है, बिल्कुल जेट ब्लैक कलर का है। और इसकी एक फॉर्मुलेशन है जिसकी वजह से ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, वो है इसका क्रीम बेस मस्कारा है। ये क्रीम बेस मस्कारा कैसा है, ये जो है वो मस्कारा आप हैंड पे यूज़ करोगे ना तो उतनी पिगमेंटेशन आपको नहीं देगा, ना ही वर्क दिखाएगा। बट ये इस तरीके का क्रीम मस्कारा है कि जैसे ही आप हेयर्स के टच में आता है ये हेयर्स को पिक करने लगता है, हेयर्स के ऊपर ये लगता है और साथ साथ उसको स्प्रेड करके वॉल्यूम और लेंथ प्रोवाइड करता है। तो हैंड के ऊपर इसकी पिगमेंटेशन उतनी अच्छी नहीं दिखेगी जितनी अच्छी इसकी आपकी आई लेसेस या आपकी आईब्रोज के ऊपर दिखेगी, बिकॉज ये जो मस्कारा है क्रीम बेस है तो ये आपके जो हेयर्स होते हैं उनको कैच करता है और उनके ऊपर अच्छे से अपना इफेक्ट दिखाता है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। बिकॉज फेस पे जगह जगह मस्कारा लग जाता है, वो मुझे बहुत गंदा लगता है, लिक्विड बेस्ड जो मस्कारा होते हैं वो। बट ये क्रीम बेस्ड मस्कारा है तो ये सिर्फ आपके आई लैसेस पे ही लगता है और कहीं पे भी नहीं लगता है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। एक एक आई के आई लैसेस के स्ट्रैंड को सेपरेट करके वॉल्यूम और लेंथ दोनों ही चीज़ें प्रोवाइड करता है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। वाटर प्रूफ नहीं है बट लॉन्ग लास्टिंग है, आराम से आपके चार से पाँच घंटे आपकी आइज़ के ऊपर टिकता है, कहीं नहीं जाता है। बट वाटर प्रूफ नहीं है, या आप रोए या फिर आपने अपने आइज़ को स्मच किया तो ये ख़राब हो जाएगा। अगर आप I will rate it four out of five because ये वाटर प्रूफ नहीं है, जबकि इसमें क्लियरली मेंशन है कि इट इज़ वाटर प्रूफ। चाहें तो इसको परचेज़ कर सकते हैं बिकॉज अफोर्डेबल की कैटेगरी में वर्किंग इस मस्कारा की बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और मुझे ये पसंद भी आता है बिकॉज बहुत ज़्यादा वाटर प्रूफ और स्टबर्न काइंड ऑफ मस्काराज आपकी आईलैशेस को हार्म पहुंचाते हैं, उसकी वजह से आपकी आईलैशेस कई बार बहुत हद तक टूट भी जाती हैं। तो इसलिए नॉर्मल जो वाटर रेजिस्टिंग मस्कारा होते हैं वो ज़्यादा अच्छे रहते हैं एज़ कंपेयर टू बहुत लॉन्ग लास्टिंग और वाटर प्रूफ इंटेंस वाले जो मस्कारा होते हैं, उनसे आपकी आई लैशेस को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए इस टाइप के ही मस्कारा यूज़ करना ज़्यादा अच्छा प्रेफरेबल ऑप्शन रहता है अगर आप नॉर्मली डेली बेसिस पर यूज़ करते हैं तो। अगर आपको किसी शादी शादी वगैरह में ही यूज़ करते हैं एक दो बार तो आप लॉन्ग लास्टिंग मस्कारा भी ले सकते हैं। आपको इसकी परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से इसको चेकआउट करना ना भूलें। और आपको ये वीडियो अच्छी प्लस इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लें। Till then guys, take care, bye bye, I will see you in my next video. Bye guys.